नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव खत्म होने के बाद भी लगातार सत्ता पक्ष और विपक्ष में उठापटक जारी है और इस बीच सियासी घमासान इसलिए भी छिड़ चुका है क्योंकि RJD के प्रमुख लालू यादव इस बार फिर से चर्चा का विषय बन गए हैं। चुनाव के बीच तो लालू यादव चर्चाओं का विषय बने हुए थे ही, लेकिन चुनाव खत्म होने के बाद जब एनडीए की सरकार बिहार में बनी उसके बाद भी लालू यादव फिर से चर्चाओं में घिरे हुए हैं। और इसलिए क्योंकि उन पर आरोप यह है, एनडीए ने आरोप लगाया है कि उन्होंने फोन करके एनडीए के विधायक को खरीदने की बात कही है, उन्हें मंत्री पद का लालच देने की बात कही है। आपको बता दें कि लालू यादव का इन दिनों एक सोशल मीडिया पर ऑडियो वायरल हो रहा है जिसमें लालू यादव एनडीए के विधायक LALAN PASWAN को लालच दे रहे हैं मंत्री पद का और साथ ही साथ कह रहे हैं कि विधानसभा में एब्सेंट हो जाओ और कोरोना की बात कह दो। और इन सब के बीच लगातार सत्ता पक्ष अब विपक्ष पर हमला बोल रहा है और इस कड़ी में एनडीए के नेता और mlc, आपको हम बात करें यहां पर नीरज कुमार की, तो नीरज कुमार ने हमला बोलते हुए LALU PRASAD YADAV पर यहां तक कह दिया ट्वीट में कि लालू यादव ने ये जो करतूत की है इस पर उनके बेटे तेजस्वी यादव आखिर मौन क्यों है? क्योंकि तेजस्वी यादव ने जिस तरीके से अगर हम बात करें तो इस बार BIHAR VIDHANSABHA चुनाव में उनकी पार्टी जो है RJD, उन्होंने 75 सीट पर कब्जा जमाया जो कि सर्वाधिक है। उसके बाद 74 नंबर पर BJP आई। लेकिन बात यहां पर यह है कि नीरज कुमार जो कि JDU के नेता हैं, mlc हैं, उन्होंने कहा है कि तेजस्वी यादव अपने पिता के इस करतूत पर आखिर मौन क्यों है, वजह क्या है? क्या लालू यादव ने ऐसा सच में किया है? आपको बता दें कि उन्होंने ट्वीट किया है, नीरज कुमार ने ट्वीट करते हुए लालू यादव और तेजस्वी यादव पर निशाना साधा है और कहा है नीरज कुमार ने, श्री श्री 420 सजायाफ्ता कैदी नंबर 3351 लालू यादव पर एक और मुकदमा हो गया, मगर जिस बेटे को सत्ता तक पहुंचाने के लिए बाप बुढ़ापे में भी धत्कर्म से बाज नहीं आया, वो बेटा इस मुद्दे पर मौन हो गया है। एट the rate Yadav तेजस्वी, इस खामोशी का राज क्या है? साथ ही साथ आपको बताएं कि नीरज कुमार ने एक और ट्वीट किया है। नीरज कुमार ने ट्वीट करते हुए कहा है कि श्री श्री 420 सजायाफ्ता कैदी नंबर 3351 लालू यादव पर एक और मुकदमा हो गया। लालू की फोन वाली करतूत से अपनी छीछा लेदर होता देख JHARKHAND सरकार ने उन्हें कोरोना प्रूफ मानते हुए रिम्स डायरेक्टर के बंगले से उठाकर फिर से पेइंग वार्ड में भेज दिया है। आपको बता दें कि नीरज कुमार जो कि JDU के mlc हैं, JDU के नेता हैं, उन्होंने इस तरह ट्वीट करके लालू यादव पर, तेजस्वी यादव पर निशाना साधा है। साथ ही साथ आपको बता दें कि इस कड़ी में सत्ता पक्ष की अगर हम बात करें तो मुकेश सहनी भी पीछे नहीं है, जो कि वीआईपी के प्रमुख हैं और nitish kumar की सरकार में मंत्री हैं, और उन्होंने भी लालू यादव पर यह आरोप लगाया है। लगातार सत्ता पक्ष जो है वो विपक्ष को घेर रहा है। साथ ही साथ आपको बता दें कि लालू यादव पर RJD प्रमुख जो लालू यादव हैं उन पर लगातार हमलावर होता जा रहा है। और इस बीच अब नीरज कुमार का एक ट्वीट भी वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर, जो कि उन्होंने श्री श्री 420 कहते हुए लालू यादव को टैग करते हुए उन पर आरोप लगाया है।
अब LALU YADAV की आज रिहाई पर सुनवाई भी चल रही है। अब क्या कुछ होगा, LALU YADAV आ, क्या रिहा होते हैं, क्या वो जेल से बाहर आते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन सत्ता पक्ष लगातार हमलावर है LALU YADAV, तेजस्वी यादव पर, RJD पर। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए Nation News को। धन्यवाद।